अश्कार रोस्तो स्वगादे आप सबका एट्टी सेट कार सर्वीस की इस वीडियो में और आज जो वीडियो होगा इंगी बहुत मतरा एबनॉर्मल नौइज है तो पहले मैं आपको इंगीन का जो साउंड है वह एक पार सुना देता हूँ तो चले गारी स्टरों तो अभी यह गारी जेखते हैं देख सकते हैं आपके स्ट्रीय गारी है और इसमें जो नौइज है आपको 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 अभी फिर हम इसको स्टार्ट करके आपको सुना दे स्टार्ट करो यह जो नौइस मेना मेंलि義 स्टार ए और इधर में तो रहता नहीं लुग ऑद्लिक इस फञ्वें जो है इसको पहले उतारेंगे उतार के फिर गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे कि नॉइज अभी भी हो रहा की नहीं तो अभी यह बेल्ट खुलने के लिए यह जो चौदर नंबर का सौकेट टाइप पर दिख रहा है इसको कि यह मेरा बेल्ट वहां रागया है अभी हम इस कंडिशन में एक पर गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे कि जो नॉइज हो रहा था यह अगर बाहर का कुछ पुली से होता है तो यह मेरा आवाज फिर नहीं होगा क्योंकि बेल्ट अभी खुला है लेकिन अगर अभी भी इस बेल्ट खुला हुआ कंडिशन म अभी आवाज होता है तो यह उनकी अंदर की प्रव्लेम है तो तब मुझे और ज्यादा दूसरा कुछ डियागोनोसिस करना है तो अभी गाड़ी के को स्टार्ट करके देख लेते हैं तो अभी मेरा गाड़ी स्टार्ट अब देख सकते हैं और इसमें अक्सिलेटर करो अभी अगर इसकलिशन में मिरा नहीं ओड़ा है तो इसका मतलब मेरा बार का जो यह सब पुली है इसमें प्रोब्लेम है अब हो सकता है मेरी पॉसिबल की इससे प्रब्लेम या फेर हमें जो अल्डश ने फीर है जो फु़िये इसलि से प्रोब्लेम तो यह मुझे घुमा के यह पूली हो इसको घुमा के चेक करना है तो ज्यादा अपरकेस में यह सस्पेक्ट इसी पे रहता है यह टेंशनर जो है इसमें प्रॉलेम होता है तो लेकिन मुझे यह जो पुली है यह गुमाने से तो कोई दिक्कत नहीं लग रहा है इसके वेसे टेंशनर खड़ाब हो जाता है तो उस कंडिशन में इन्वाइस होत इसके पुली को भी अगर यह जाम रहता है तब भी यह प्रॉलेम होने का चांस है लेकिन यह आपको हाथ से घुमा के मुझे तो कुछ प्रॉलेम नहीं लग रहा है यह अग्दम इसली मूफ कर रहा है और यहां पे जो का अल्टनेटर का पुली है इसमें थोड़ा सा वाइ से अब है क्यों जो प्रॉबलें यहां से यह पुली के सही से यह नहीं होना याभि बेरिंगी का रहा होने के वजह से हुआ है तो हो हो इँ तो है इसका प्रॉबलन को गुछो दूसरा है आज ओज्बलिय। मुझिंग gefातम कर लेंगे क्योंकि कि अगर कंप्रेशर पुली को नहीं चेक करेंगे और बात में इससे प्रोड्लम हुआ तो तब भी दिक्कत है और इसमें भी मुझे यह हलका सा वाइब्रेशन जैसा लग रहा है तो यह कंप्रेशर पुली है इसको लेखिए अभी मैं जोड से घुमाऊंगा और एक नौइज मतलब आएगा की नहीं मुझे पड़ता नहीं कि रेकॉर्ड होगा की नहीं फिर भी मैं पोशिश करता हूँ तो इस तरह का नौइज पुली से आ रहा है तो मतलब यह अपका प्रॉब्लम है और आप इसको हाथ से इस तरह से अगर कड़ेंगे तब भी यह वाइब्रेशन आप में तो इसका मतलब इसके अंदर की जो बेरिंग है वो खड़ावे तो बस दोस्तों इसी तरह से यह जो प्रॉब्लम है इसकी डियागोनोसिस किया जाता है अभी तो फिलाल यही था कि अगर बहार से होता है तो कैसे आपको डियागोनोसिस करना है